हम जब भी Silicon Valley के बारे में बात करते हैं तो हमारे दिमाग में अमेरिका की छवि आती है। जी हाँ, वही अमेरिका जहाँ दुनिया की एक से बड़ी एक इंडस्ट्रीज और मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स हैं। वही अमेरिका जिसे IT industry का जनक माना जाता है। अमेरिका की Silicon Valley में आज दुनिया की कई बड़ी कंपनियों जैसे गूगल और फेसबुक का हेडक्वार्टर भी है। लेकिन जिस तरह पिछले 2 दशकों से भारत ने इंफॉर्मेशन और कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में तरक्की की है, उससे यह बात बिल्कुल लाजमी है कि यह भारत आने वाले युग में दुनिया की सबसे बड़ी IT शक्ति होगा। और इसका एक श्रेय जाता है Bangalore को। जी हाँ, जिसे भारत की Silicon Valley कहा जाता है। लेकिन आखिर क्या है कहानी Bangalore के Silicon Valley बनने की, जानेंगे आज की इस वीडियो में। लेकिन उससे पहले हम उम्मीद करते हैं कि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा और बेल आइकॉन को भी दबा दिया होगा। दोस्तों, जब आप Bangalore में कोरामंगला की सड़कों पर चलते हैं तो वहां 3 चीजें जरूर देखने को मिलती होंगी। यहाँ के बार्स, इंजीनियर्स और एंटरप्रेन्योर्स। यहाँ के हॉस्टलों के कमरे और यूनिवर्सिटी से लगभग हर रोज एक नए स्टार्टअप के साथ Bangalore एशिया के सबसे तेजी से बढ़ते स्टार्टअप इकोसिस्टम के रूप में ऊपर उठकर आ रहा है। लेकिन Bangalore के Silicon Valley बनने की कहानी बेहद रोचक है। इस कड़ी में बेंगलुरु IT capital से पहले देश की इलेक्ट्रॉनिक कैपिटल और उससे पहले देश का साइंस हब बना था। ऐसा कहा जाता है कि लगभग 1998 में जमशेदजी टाटा ने देश में प्रोग्रेसिव एजुकेशन की नींव रखी थी। वहीं बात अगर की जाए जमशेदजी टाटा की, तो उनको हम महान टाटा ग्रुप के संस्थापक के नाम पर जानते हैं और देश के विकास में उनकी भूमिका को बहुत ही मुख्य तौर पर देखा जाता है। कहा जाता है कि देश में अलग अलग अथॉरिटीज से विचार विमर्श करने के बाद सबसे पहले उन्होंने एक साइंस इंस्टीट्यूशन की स्थापना के लिए आवश्यक योजना तैयार करने के लिए एक प्रोविजनल कमेटी का गठन किया था। जी हाँ, जिसे इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस का नाम दिया गया। उस समय के वाइसराय लॉर्ड क्रूजन के साथ कई चर्चाओं के बाद और Royal Society of London, Nobel विजेता सर विलियम रामसे को सहयोग देने के लिए कहा गया। इसके बाद कई फैक्टर्स और देश के हर भाग की जांच करने के बाद अपनी रिपोर्ट में उन्होंने Bangalore को इस इंस्टीट्यूशन को सेटअप करने के लिए सबसे बेहतर जगह बताया। इसके पीछे का मुख्य कारण था कि यहाँ की क्लाइमेटिक कंडीशंस और Bangalore जैसे शहर का पुराना इतिहास। इसके बाद अब Bangalore जल्द ही शिक्षा के क्षेत्र में आगे बढ़ना शुरू हो चुका था। 1970 के डिकेड की शुरुआत में Karnataka State Electronics Development Corporation के चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर R.K. Baliga ने एक इलेक्ट्रॉनिक सिटी डेवलप करने की बात कही और माना जाता है दोस्तों कि यह उनके ही एफर्ट्स का नतीजा है कि आज हम Bangalore को भारत की Silicon Valley के रूप में देखते हैं। 1984 में नए कंप्यूटर्स और सॉफ्टवेयर पॉलिसीज की घोषणा के साथ भारत में हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर के इंपोर्ट और एक्सपोर्ट को लिबरलाइज किया गया। इसने विप्रो और इन्फोसिस जैसी ऑर्गेनाइजेशंस के लिए Bangalore में अपनी फाउंडेशन रखने के लिए और इंडिया में कंप्यूटर प्रोग्रामिंग को बढ़ावा देने का काम किया। समय के साथ साथ इस शहर ने ग्लोबल टेक्नोलॉजीज के डेवलपमेंट को देखा, जिसके रिजल्ट में कहा जाता है कि यहाँ .com boom हुआ। इस समय में इंडियन और विदेशी IT कंपनियों की स्थापना के साथ Bangalore की IT industry बढ़ने लगी। इसके बाद धीरे धीरे अमेरिकन कंपनीज ने Bangalore में आना शुरू किया।
जिसका सबसे बड़ा फायदा यह रहा कि भारतीय कंपनियों को भी इन टेक्नोलॉजीज को समझने और उन पर काम करने का मौका मिला। बदले में अमेरिकियों ने भारतीय धरती पर सॉफ्टवेयर फैसिलिटीज और इनोवेशन सेंटर को खड़ा करके यहाँ के बड़े टैलेंट पूल और लो कास्ट फैसिलिटीज का फायदा उठाना शुरू किया, जिससे इन दोनों देशों के बीच में टेक्निकल एक्सचेंज को बढ़ावा मिलना शुरू हो गया। इसी बीच भारत कुछ बड़े बदलावों से भी गुजर रहा था और देश का एंटरप्रेन्योरल सेटअप एक नई दिशा पकड़ रहा था। गूगल में नौकरी का सपना देखने वाले ग्रेजुएट्स अब यूनिकॉर्न कल्चर की तरफ बढ़ने लगे थे और IT के क्षेत्र में नई क्रांति को देख रहे थे। 1990 के दशक में जब बेंगलुरु में बायोटेक्नोलॉजी बेस्ड कंपनीज का आना शुरू हुआ तो इस शहर को एक बायोटेक्नोलॉजी इंडस्ट्री हब के रूप में पहचान मिलनी शुरू हुई और इसी समय इनमें से कई IT और बायोटेक्नोलॉजी एंटरप्राइजेस ने रिसर्च एंड डेवलपमेंट यानी R&D centres की शुरुआत करनी चालू की। 20th century के लास्ट से यह शहर हाई टेक्नोलॉजी इंडस्ट्री और विशेष रूप से ICT का सेंटर बन गया और कई बड़ी मल्टीनेशनल टेक्नोलॉजी कॉर्पोरेशंस ने यहां अपने ऑफिसेज खोलने स्टार्ट किए। 1998 में सेंट्रल बेंगलुरु से लगभग 16 किलोमीटर ईस्ट में वाइट फील्ड के सबर्ब्स में एक ICT park खोला गया। सैकड़ों technology, software and telecommunications companies के साथ एक Bangalore को पहली बार एक ऐसे रीजन के रूप में पहचान मिलनी चालू हुई जहां इसे हम एक Silicon Valley के रूप में पहली बार पहचानने लगे। दोस्तों, बेंगलुरु हमेशा से एक जियोग्राफिकली डाइवर्स शहर रहा है और भारत में सबसे तेजी से डेवलप होने वाली मेट्रोपॉलिटन सिटी भी। यह भारत में कई एजुकेशनल और रिसर्च इंस्टीट्यूशंस की वजह से अब पूरी दुनिया में जाना जाने लगा है, जैसे कि Indian Institute of Sciences, Indian Institute of Management Bangalore, National Institute of Design, National Law School of India University और National Institute of Mental Health and Neurosciences. इसके अलावा यहाँ कई state owned aerospace and defence organisations भी हैं, जैसे Bharat Electronics, Hindustan Aeronautics and National Aerospace Laboratories. वहीं दूसरी तरफ यह शहर अपने बेहतरीन कन्नड़ा सिनेमा के लिए भी जाना जाता है। बेंगलुरु एक डाइवर्स जगह होने की वजह से हमेशा ही अलग अलग नामों से जाना जाता रहा है। इसे बेंडा कलुरु यानी कि city of baked beans, garden city of India, Silicon Valley of India कहा जाता था। लेकिन अब समय बदलने के साथ इससे एक और नया नाम दिया गया है, जो कि है global hub of technology startups. जी हाँ, जिससे इस शहर की इंपॉर्टेंस इंटरनेशनल स्केल पर और बढ़ जाती है। लेकिन ऐसा क्या खास है बेंगलुरु में जो इसे Silicon Valley के लिए एक सबसे बेहतर जगह बनता है? इसकी सबसे खास बात दोस्तों ये है कि यहाँ पर हुए लगभग सभी स्टार्टअप्स बड़े पैमाने पर सफल हुए हैं। हालांकि दुनिया भर में विभिन्न जगहों पर कई स्टार्टअप्स होते हैं, पर वो उतने सफल नहीं हो पाते जितना कि यहाँ Bangalore की Silicon Valley में होते हैं। इसके पीछे की बड़ी वजह यह है कि स्टार्टअप्स को ग्रो होने के लिए यहाँ पर पूरा इकोसिस्टम मिलता है। Silicon Valley में बड़े पैमाने पर बेहतरीन माइंडसेट के लोग रहते हैं। ऐसे में जब भी उन्हें कोई स्टार्टअप पसंद आता है तो उसमें वे बिना देरी किए निवेश कर देते हैं। इस कारण इन्वेस्टमेंट मिलने पर स्टार्टअप्स को फलने फूलने का पूरा मौका मिलता है। वहीं सरकार द्वारा मिलने वाली बिजली, सस्ता इंटरनेट और कई तरह की विशेष सुविधाएं स्टार्टअप्स को नर्चर करने के लिए एक संपूर्ण इकोसिस्टम का निर्माण करती हैं।
और इसी कारण Silicon Valley में शुरू हुए स्टार्टअप्स को जल्द ही मार्केट में एक बड़ा बाजार मिल जाता है और देखते ही देखते कंपनी एक बड़ा मुकाम भी पा लेती है। दोस्तों, कर्नाटक 1997 में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पॉलिसी लाने वाला पहला राज्य था जिसने IT के क्षेत्र के विकास की शुरुआत की और हाल ही में स्टार्टअप्स पर ध्यान केंद्रित करने के साथ कर्नाटक सरकार ने एक विशेष कर्नाटका स्टार्टअप पॉलिसी शुरू की है, जिसका उद्देश्य टेक्नोलॉजी स्टार्टअप्स को एक ईजी, स्मूथ और क्विक प्रोसेस बनाना है। शहर का बड़ा और डाइवर्स कंज्यूमर बेस नए प्रोडक्ट्स और सर्विसेज के कस्टमर टेस्टिंग के लिए एक बेहतर प्लेटफॉर्म भी प्रोवाइड करता है। पिछले कई सालों में यह देखा गया है कि Bangalore में कोई भी ऑनलाइन सर्विस ज़्यादा बेहतर तरीके से रिस्पॉन्स भी करती है और इसके पीछे का मुख्य कारण यह है कि यहाँ का ऑनलाइन यूजर बेस और इंटरनेट एक्सेसिबिलिटी। खैर दोस्तों, आइए अब बेंगलुरु के इतिहास के बारे में भी थोड़ा सा जान लेते हैं। South Indian dynasties, western Gangas, Cholas and Hoysalas ने Bangalore में 1537 तक राज किया। कैम्पीगोडा, जो कि विजयनगर एम्पायर के एक फ्यूडल रूलर थे, उन्होंने मॉडर्न Bangalore की नींव माना जाने वाला मिट्टी का किला यहाँ स्थापित किया। 1638 में मराठों ने Bangalore पर विजय प्राप्त की और लगभग 50 वर्षों तक शासन भी किया, जिसके बाद यहाँ मुगलों ने कब्जा कर लिया और शहर को वाडियार डायनेस्टी के मैसूर साम्राज्य को बेच दिया। जी हाँ, बाद में इसे ब्रिटिशर्स द्वारा चौथे एंग्लो मैसूर युद्ध में 1799 में जीत के बाद कब्जा कर लिया गया था और मैसूर के महाराजा को शहर का एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल सौंप दिया गया। पुराना शहर मैसूर के महाराजाओं के शासन में विकसित किया गया और इसे मैसूर की रियासत की राजधानी बनाया गया, जो ब्रिटिश राज की प्रिंसिपल सॉवरेन यूनिट के रूप में मौजूद थी। 1809 में पुराने शहर के बाहर अंग्रेजों ने अपनी छावनी को Bangalore में ट्रांसफर कर दिया और इसी प्रकार यह शहर बड़ा हुआ, जो कि ब्रिटिश भारत के हिस्सों के रूप में ऑपरेट किया जा रहा था। 1947 में भारत की स्वतंत्रता के बाद Bangalore मैसूर राज्य की राजधानी बन गई और 1965 में कर्नाटक को भाषा के आधार पर एक नया राज्य बना दिया गया और Bangalore को इसकी राजधानी के रूप में रखा गया। इसके बाद साल 2006 में Bangalore का नाम ऑफिशियल तौर पर Bangalore से बदलकर बेंगलुरु कर दिया गया। तो ऐसे कहना गलत नहीं होगा दोस्तों कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में उछाल से बेंगलुरु को भारत ने एक नए इंडस्ट्रियल सेंटर के रूप में पूरी तरह बदल दिया है। इन सब चीज़ों को देखते हुए यह बात बिल्कुल साफ हो जाती है कि जिस तरह भारत में एंटरप्रेन्योरल फोर्स और IT minds की एक नई नर्सरी तैयार हो रही है, तो वो दिन बिल्कुल भी दूर नहीं है कि जब हम Bangalore को यूएस की Silicon Valley से भी ज़्यादा बड़ा होता हुआ देखेंगे। इसके अलावा जिस तरह भारत के और दूसरे शहर हैदराबाद और गुरुग्राम भी IT के क्षेत्र में आगे निकल रहे हैं, तो हमें और भी सिटीज़ भारत के अलग अलग कोनों में देखने को मिलेंगी। बहरहाल, अगर आपको हमारी यह पेशकश पसंद आई हो तो अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। इसी के साथ वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और हाँ, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल ना जाएं और बेल आइकॉन को भी दबा दें ताकि हमारे चैनल से जुड़ी सभी अपडेट्स सबसे पहले आपको मिलें।